नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ SAURABH SHARMA, आप देख रहे हैं हरियाणा न्यूज़। हरियाणा न्यूज़ के खास प्रोग्राम स्टार दिल से में आपका स्वागत है। स्टार दिल से में आज जिस लड़की से मैं आपकी मुलाकात कराऊँगा उसने हरियाणा के गौरव में चार चाँद लगाए हैं। जी हाँ, सिर्फ उम्र 21 साल, लेकिन कारनामे इतने बड़े कि हरियाणा के लोगों को इन पे काफ़ी गर्व है। जी मैं बात कर रहा हूँ SRISHTI RANA की। सृष्टि, बहुत बहुत स्वागत है आपका हरियाणा न्यूज़ में।
Thank you, thank you so much.
अ, सबसे पहला क्वेश्चन आपके क्राउन से हम पूछना चाहेंगे कि कैसा लग रहा है अब, लाइफ कितना चेंज हुई है आपकी?
बहुत बहुत ही अच्छा लग रहा है। लाइफ पूरी पूरी तरह से चेंज हो चुकी है, क्योंकि पहले मैं भी एक ऑर्डिनरी लड़की थी, मुझे कोई जानता नहीं था, लेकिन इस प्लेटफॉर्म ने मुझे इतनी जो पहचान दी है और जो अ, नाम मुझे मिला है, जो इंडिया को मैंने प्राउड कराया और जो लोग मुझे बताते हैं कि वो बहुत प्राउड फील करते हैं, तो ये सब सुन के मुझे बहुत खुशी होती है।
अ, आसान नहीं र-, र-, रहा होगा आपकी ये रहा, क्योंकि, अ, जब फरीदाबाद, अ, जब जाते हैं क्रिटिक्स आपको फॉलो करते हैं, जब आप कुछ अच्छा करते हैं बुरा करते हैं क्रिटिक्स आपको फॉलो करते हैं। कितना मुश्किल भरी राह रही होगी आपके लिए ये, आपसे जानना चाहेंगे कितनी मुश्किलों का सामना, कितना स्ट्रगल किया आपने यहाँ तक आने में?
मुश्किल रहा कुछ हद तक, अ, क्योंकि अ, मुझे मुझे घर से तो पूरा सपोर्ट मिला। मुझे इस इस जगह पर कोई भी अ, कहने का मतलब कोई भी परेशानी नहीं हुई, मुझे कभी मना नहीं किया किसी ने। और घर से जब पूरा सपोर्ट मिलता है तो उससे ज़्यादा आपको और क्या चाहिए। और बाकी इस इस अगर इस जगह पर आप जाते हैं तो 24 घंटे ऑब्वियस सी बात है क्रिटिक्स भी आपके अ, आसपास रहेंगे, जो आपको बुरा भी बोलेंगे, अच्छा भी बोलेंगे, आपकी कमियाँ भी बताएँगे। तो ऐसा सब भी हुआ और मुझे लगता है ये इसका एक एक पार्ट है और कहीं ना कहीं अच्छा भी है, जिससे आपको पता लगता है कि आप कहाँ लैक कर रहे हैं।
ग्लैमर पार्ट, ग्लैमर वर्ल्ड में आपने एंट्री ले चुकी है और काफ़ी ग्लैमरस पार्ट आपका, अ, लोगों ने देखा। कितना मुश्किल रहा था, क्योंकि कई बार आपके जो, अ, रिलेटिव्स होते हैं या, अ, बहुत क्लोज वंस होते हैं वो ऑब्जेक्ट करते हैं कि नहीं यार, अ, आप अपनी पढ़ाई पे ध्यान दो, ये ग्लैमर, ग्लैमर वर्ल्ड में मत जाओ। उसके बावजूद एक ग्लैमर वर्ल्ड में अपनी, अपना नाम कमाना, वो उस पोजीशन को ऑप्ट करना जो काफ़ी लड़कियों का ड्रीम रहता है, तो कितना मुश्किल रहा है ग्लैमर वर्ल्ड में एंट्री करना। अपने, अ, क्रिटिक्स आपके घर में भी होते हैं, उन, उनको, उन, उसके बावजूद।
हाँ बिल्कुल, क्रिटिक्स घर में भी होते हैं। और जब अ, पहले स्टार्टिंग की बात थी, जब अ, मैं मैंने घर पे बोला भी नहीं था, तब मैं मैं खुद डरती थी कहने से, क्योंकि मुझे लगता था शायद मना कर दें, शायद मना कर दें, नहीं मानेंगे। लेकिन जब मैंने घर पे बोला तो मेरे पेरेंट्स को कोई प्रॉब्लम नहीं थी, उन्होंने पूरा सपोर्ट किया मुझे। और रही रिलेटिव्स की बात, तो बिल्कुल वो बोलते हैं कि अ, पढ़ाई में ध्यान देना चाहिए और ये सब में कुछ नहीं रखा। लेकिन जब धीरे धीरे मुझे इसमें अचीवमेंट मिलती गई तो सभी बहुत खुश हुए।
जर्नलिज्म का ग्रेजुएशन आप जर्नलिज्म में कर रहे थे, अचानक मॉडलिंग फ़ील्ड में आना और एकदम वो क्राउन पाना बिल्कुल अपोजिट है। जर्नलिज्म का स्टूडेंट एक मॉडलिंग में चला गया, मॉडलिंग के बाद MISS ASIA PACIFIC का खिताब वो जीत के आया। तो क्या आपके अंदर क्या सोच था कि क्या सोच रहे थे कि क्यों जर्नलिज्म आपने ऑप्ट किया और क्यों आप मॉडलिंग में चले गए?
अ, मैंने जर्नलिज़्म जब मैंने कंप्लीट किया उसके बाद मेरा फाइनल ईयर था जब मैंने अपने ऑडिशंस दिए मिस इंडिया के, और उसके बाद मैं दिल्ली राउंड में सेलेक्ट हो गई थी। तो यहीं से ये जर्नी स्टार्ट हुई। और जब मैं जब मैं स्कूल में थी, ड्रीम तो मेरा ये तभी से था, लेकिन कहीं ना कहीं डर मुझे भी था क्योंकि यहाँ की सोसाइटी और यहाँ के लोग थोड़ा इन चीज़ों को इतना बिलीव नहीं करते इनमें। तो लेकिन जो मेरा ड्रीम था मैंने वो पूरा करने की पूरी कोशिश की और मुझे खुशी है कि आज वो पूरा भी हुआ। और जो लोग, जो रिलेटिव्स, जो फ्रेंड्स वगैरह जो भी हैं, जो पहले थोड़ा मना करते थे या सोचते थे, तो वो लोग भी आज बहुत खुश हैं।
घर में सबसे ज़्यादा सपोर्ट किसका मिला?
घर में मम्मी पापा दोनों का सपोर्ट पूरा मिला है क्योंकि दोनों ने ही मुझे अच्छे से सपोर्ट किया, उन्होंने समझा। जब मैंने उन्हें फ़र्स्ट टाइम बताया तो उन्होंने मुझे ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, उन्होंने बिल्कुल मना नहीं किया कि तुम नहीं जाना, इसमें नहीं करना या फिर पढ़ाई से हट के कुछ भी नहीं करना है। तो मुझे इतनी प्रॉब्लम नहीं हुई। मैं जब मैंने उन्हें बताया तो मम्मा को पहले थोड़ा सा लगा था कि पर लेकिन मम्मा ने भी बोला ठीक है तुझे ट्राई करना है तो कर ले, लेकिन इसके बाद नहीं होगा तो उसके बाद मत बोलना। मैंने कहा ठीक है फाइनल। <laughs> तो फिर ऐसे ही मैं बस ऑडिशन देने गई थी और वहीं से स्टार्ट हुआ।
चलिए आप ग्लैमर वर्ल्ड का पार्ट रहे हैं, आप MISS ASIA PACIFIC के लिए गए। क्या सृष्टि आपसे जानना चाहेंगे कि वहाँ पे क्या कभी भेदभाव होता है कि मतलब कोई जैसे एक चूजी होता है, एक आपका फेवरेट बन जाता है जजेस का, और उसके साथ बहुत अ, अ, अगर उसकी कोई गलती भी है लेकिन उसको साइड लाइन करके उसको फ्रंट पे लाया जाता है, कितनी सच्चाई है कि वहाँ पे क्या किस ऐसा होता है पर्दे के पीछे की?
बिल्कुल भी नहीं, वहाँ पर ऐसा कभी भी मुझे कभी फ़ील नहीं हुआ। जबकि मैं यहाँ से जब जा रही थी, जाने से पहले मैंने भी बहुत कुछ सुना था कि गर्ल्स ऐसी होती हैं, गर्ल्स वैसी होती हैं और वहाँ पर पार्शियलिटी होगी, ये होगा। लेकिन जब मैं वहाँ पर गई, मैं रही वहाँ पर पंद्रह दिन उन लड़कियों के साथ, तो मुझे कभी भी ऐसा फ़ील नहीं हुआ कि किसी के साथ पार्शियलिटी हो रही है या फिर आ, कोई लड़की आ, मतलब बहुत बिची है या ऐसी है, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। और काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा, सब लड़कियाँ बहुत अच्छी थी और सबका सबका ड्रीम था ये, तो सबने एक हेल्दी कंपटीशन था, ऐसा कुछ भी नहीं, मैंने कभी फील नहीं किया।
पार्शियलिटी की बात आपने बताई, मैं हम बात करते हैं फेवरेटिज्म की, जो फेवरेट एक इंसान हो जाता है और उसके साथ फिर उसको लीनिएंटली लिया जाता है कि चलिए अगर इसका है तो जजेस उसको थोड़ा सा लीनिएंट लेते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
कभी आपको लगा कि यस थोड़ा सा फेवरेटिज्म दूसरी गर्ल्स के साथ हो रहा है जो आपके साथ कंपटीशन के अंदर है?
ऐसा भी कभी नहीं लगा ऐसा, क्योंकि जब हम वहाँ पर थे जितना भी टाइम हमारे आसपास हमेशा लोग रहते थे और जब भी हम कहीं जाते थे तो हमें बिल्कुल इक्वल ट्रीटमेंट मिलता था। ऐसा कुछ नहीं था कि ये फेवरेट है तो उसको कुछ अलग ट्रीटमेंट मिल रहा है, ऐसा कभी भी नहीं हुआ। तो बहुत अच्छा कंपटीशन रहा और बहुत हेल्दी कंपटीशन था।
MISS ASIA PACIFIC का क्राउन आपको मिला, मुंबई एयरपोर्ट पे आपको रोक लिया गया। जब वो क्राउन वापस आपसे लिया जा रहा था फॉर अ टाइम बीइंग, कैसा फील हुआ? <laughs>
ऑब्वियसली थोड़ा बुरा लगा, लेकिन uh, मुझे लगा कि uh, अगर ये उनकी ड्यूटी है तो उसमें हमें अपना पूरा कॉरपोरेशन देना चाहिए और वही हम लोगों ने किया, क्योंकि उन्हें चाहिए था वो क्राउन उसकी वैल्यू इवैल्यूएट करने के लिए, तो फिर हमने पूरा कॉरपोरेशन दिया और वो लोग भी काफ़ी अच्छे से बिहेव किया उन्होंने।
uh, कुछ रूमर्स बीच में ऐसी भी आई थी, आपसे जानना चाहेंगे, uh, आप हमारे साथ हैं इस कि क्राउन जो था वो नकली था और सृष्टि को नकली क्राउन दे दिया गया वहाँ से। इतनी मेहनत के बाद उन्होंने विन किया उस चीज़ को और उसके बाद उनको नकली दे दिया गया। कितनी आ, क्या थे रूमर्स और रूमर्स में कितनी सच्चाई थी?
नहीं, इसमें कोई सच्चाई नहीं थी क्योंकि क्राउन बिल्कुल असली था और ऑब्वियसली बात है क्राउन वो मुझे रखने को तो नहीं मिलेगा क्योंकि वो प्रॉपर्टी MISS ASIA PACIFIC की है, वो मेरी पर्सनल प्रॉपर्टी नहीं है और वो क्राउन कुछ टाइम के लिए दिया जाता है, लेकिन उसके बाद आपको रेप्लिका मिलते मिलती है अगर आपको कहीं इवेंट्स में जाना है वहाँ के वहाँ के लिए। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, इनमें कोई सच्चाई नहीं थी।
बॉलीवुड को एक्सप्लोर करना चाहते हैं, बॉलीवुड में जाना चाहते हैं, नेक्स्ट स्टेप यही होता है क्योंकि आप कई एग्जांपल्स है, जूही चावला ले लीजिए, दिया मिर्ज़ा ले लीजिए जो MISS ASIA PACIFIC 2000 में हुई थी। अब आपका कंपैरिजन इनडायरेक्टली होने लगा है क्योंकि कहते कहा जाता है कि दिया मिर्ज़ा के बाद 2000 के बाद सृष्टि ने वो अचीव किया है जो दिया मिर्ज़ा ने किया था। तो how you feel कि यस अब कहीं ना कहीं आप जिस चीज़ को एक्सप्लोर करना चाहते हैं उसके साथ आपका कंपैरिजन होने लगा है?
बिल्कुल आ, इनके साथ जब नाम लिया जाता है, इनकी लीग में शामिल होना बहुत बड़ी बात है और मुझे बहुत खुशी होती है। लेकिन बॉलीवुड की बात है तो अभी उसके बारे में मैंने कुछ सोचा नहीं है इतना इतना ज़्यादा अभी, क्योंकि मेरा कभी भी बॉलीवुड में इंटरेस्ट इतना नहीं था, मेरा मिस इंडिया में था, मेरा मिस इंडिया जीतने में था। लेकिन ऑब्वियस ही बात है अब ऑफ़र्स मिलेंगे, ऑफ़र्स आएंगे तो, और अगर मुझे कोई अच्छा लगेगा तो मैं ज़रूर ट्राई करूँगी।
क्योंकि नेक्स्ट नेक्स्ट जब आप क्राउन जीतते हैं, काफ़ी एग्जांपल्स है, युक्ता मुखी को ले लीजिए, दिया मिर्ज़ा को ले लीजिए, Juhi Chawla, there are so many examples in front of you कि उनको क्राउन जीतते ही they get starting they get offers from Bollywood. तो अगर आपको कोई एक ऐसा ऑफर मिलता है तो कौन सा डायरेक्टर के साथ आप वर्क करना चाहेंगे if you get choosy?
No, I am not very choosy. तो कोई भी आ, मुझे अगर किसी की भी जो स्क्रिप्ट है वो पसंद आती है और अगर मुझे कॉन्सेप्ट अच्छा लगता है, अगर वो आ, मेरी फैमिली को अच्छा लगता है, क्योंकि मैं उनसे बिल्कुल शेयर करूँगी, तो आ, जैसे भी होगा अगर अच्छा लगता है तो मैं ज़रूर ट्राई करूँगी।
चलिए एक, एक स्टार की बात करें क्योंकि आपके भी काफ़ी फेवरेट स्टार्स होंगे, कौन से स्टार के साथ अगर आपको मौका मिला, कौन से स्टार के साथ वर्क करना चाहेंगे?
मैं रणबीर कपूर के साथ।
<laughs> चलिए यहाँ पे एक छोट वक्त है छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद भी जारी रहेंगी सृष्टि से दिल की बातें।
जो भी हीरोइंस हैं अभी वो बहुत ही वो सभी टैलेंटेड हैं और सबके पास एक्सपीरियंस है, तो मुझे नहीं लगता ये ये थोड़ा अनफेयर होगा मुझे उनके साथ कंपेयर करना।